तो हेलो को याइस आप सबस्वागते देशे टेक बस्टाइब तो आज हम लोग रिव्यू करने वाले इंफिनिक्स जीरो बुक और ये एक बहुत ही महंगा लैप्टॉप रहने वाला ये एक प्रीमियम लैप्टॉप इंफिनिक्स के तरफ से आने वाला लैप्टॉप और अगर आपको कोई भी क्वेरिज हो लैप्टॉप को रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन ओपन है पूछ सकते हो आइल ट्राइ टू गिव यू मैं आपको जो भी कमेंट्स पर रहेगे उस पर इसके अंदर आपको 12 जन के एच सीरियस वाले प्रोसेसर देखने गर में प्लस इसकी प्राइसिंग तो यस मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा थोड़ी देर बाद बताऊंगा और यह 31st of Jan को 12 बजे लाउंच होएगे आई 9 तक आपको इसके अंदर प्रोसेसर देखने में जाएगा 32 GB RAM प्लस 1 TB SSD में लेगे तो इससे अप अंदाशा लागा सकते ह इसका प्राइसिंग क्या रहने वाल है तो यस आप सोचो तब तक मैं आपको और भी जादा इसके स्पेक्स बताऊंगा तो फास्टल 12 इंटल को आई 9 प्रोसेसर आपको इसके अंदर देखने में जाएगा जो कि 14 को ब्रेट लेस परफॉरमेंस आपको निकाल के देगा 32 GB L देखने में जाएगी अप टो 1 TB फास्ट पीचिए 4.0 SLD देखने में जाएगी यानि कि जैन 3 SLD आपको इसके अंदर देखने में जाएगा याई ब्यूटी चैम आपको इसके निकाल देखने में जाएगी और अगर बात की जाए Wi-Fi की तो यह वाइफाइ 6C आपको इसके देखने में जाएगे iStorm 2.0 वाला upgraded dual fan cooling system आपको इसके निकाल देखने में जाएगा तो इसमें आप क्या कर सकते हो कोडिंग कर सकते हो editing कर सकते हो and design related graphics related काफी सारे काम कर सकते हो कि इसके में आपको देखने में जाएगा i9 और वो भी पूरा स्क्रीम पर नहीं दिखा पा रहा हूं तो यह कुछ ऐसा वीडियो का मैं नहीं दिखा पा रहा हूं तो आपको इसके अंतर एक अलग सा बटन देखने में जाएगा इको मोड और बूस्ट मोड करके अवर बूस्ट मोड करके यह बटन रहेगा तो बहुत ही ज्यादा ओसम फीचर है ओवर बूस्वीच है इसको नाम दिया गया है जो कि आपका दो यूनिक ऑबूस्वीच अनलेश इस दफूल पावर ऑफ द जीरो बूक अल्ट्रा इनके ज हुए इको मोड बैलेंस मोड और ओवर बूस्ट मोड गेट प्रो एट स्टेंग आउंट मेटी और फिस डिजाइन आपको इसके अंदर दिखने में जाएगे 16.9 mm स्लीम फूल मेटल बॉड़ी के साथ आपको यह दिखने में जाएगा 15.6 इंचेस का बड़ा डिस्पले और इसके अंदर आपको 1920 इंट्वेंटी फूल एच्टी रिजॉलीशन वाला डिस्पले 60 हर्स का डिस्पले गेमिंग लेप्टॉप तो नहीं आये अल्टरा है तो य यह जाए अधी की बूकलटर तो यह गेमिंग लैटब को पॉंपटेंट नहीं कर सेथा लेकिन प्राइसिंग काफी अच्छी रहकी गई है इसको एक प्रोफेशनल लैपटॉप इसके लिए बहुत ही अच्छे है इसकी इसके अंदर editing बहुत अच्छी कर सकते हो और color gamut इसका जैसे के 100% है तो color accuracy आप इसके अंदर कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको बॉक्स के इंदर इंदर देखने में जाएगा और इसका एए ब्यूटी केंप बैक्रांड ब्लर कर सकता है camera तो camera quality बोलुट तो 720p वाला camera तो मैं expecting नहीं करता है लैप्टोप की camera से कुछ लेकिन इसका confirm नहीं है कि 720p आएगा कि 1080p आएगा अगर 1080p आता है तो बहुत ही अच्छी बात है clarity बहुत अच्छी देखने में जाए कि quad array balance crispy heights and deep bass आपको इसके अंदर देखने मुझेगा यानि कि अच्छी एक्स्टेंड़ 6Ghz का support आपको इसके अंदर देखने मुझेगा हाइच स्पीड विदाव ट्राफिक जंट आपको इसके अंदर त्राफिक जाएगा यानि कि बहुत ही जादा latest HDMI port यूज़ किया गया यूस्ब 3.0 यूस्ब टाइप-C और इसके अंदर एक चीज की कमी लग रहे है मिरको वह है जबना आता है था थंडरबोर्ड फोर्ड पोर्ट की कमी मिरको इसके अंदर मैसूस हो रही है 40 प्लस कंट्री थर्ड लाजस्ट ब्रैंड 10 million plus happy customer 10 million plus users तो यही था इस brand के related कुछ डीटेश और आपको कैसी लगी hyper book hyper book नहीं बुक अल्टर जीरो बुक अल्टर आपको कैसी लगी इसकी इन्फिनिक्स की वन लैक रूपीज में आपको वर्थ है या नहीं तो देखो अगर आपको पसंद आती है तो लोग वर्ना मैं सज़ेस्ट करूंगा कि आसूस का वीवो बुक इससे बहुत ज्यादा बे इसके रिव्यू जो होता है सर्विस सेंटर भी बहुत कम है इन्फिनिक्स की और असूस तो एक बहुत ही वेल नौन ब्रेंड है गेमिंग लेप्टोप सब इसमें आसूस इस ओपी तो यस अगर आपको वीडियो चला लगाओ तो लाइक कर दो सब्सक्रेब कर दो बेर सूज सेंटीजस लिए नो असूस बहुत मैं रोफWh